अब इस एक पॉइंट पे अगर हम बात करें कि portfolio बनाने के लिए कौन-कौन से एलिमेंट्स हैं जो ज़रूरी हैं और portfolio के इंग्रेडिएंट क्या हैं। जैसे एक बिरयानी की देग बनानी होती है ना, तो बिरयानी की देग के लिए चावल चाहिए आपको, मसाले चाहिए, ऑयल चाहिए, अ, मसालों के अलावा फिर चिकन चाहिए अगर चिकन बिरयानी बनानी है तो फिर साथ में ऑब्वियसली रायता, सलाद और इस तरह के लवाजमा भी होते हैं। सो लेट्स सी कि portfolio डेवलप करने के लिए आपको कौन-कौन से इंग्रेडिएंट चाहिए होते हैं। सबसे पहले तो आपने कंसाइज एक्सप्लेनेशन देनी है अबाउट योरसेल्फ। आपने ये बताना है कि यार मैं कौन हूँ, मेरी क्वालिफिकेशन क्या है, मुझे क्या-क्या पता है, आज तक मैंने क्या-क्या किया, मैं कहाँ पे लोकेटेड हूँ, मेरा कितना एक्सपीरियंस है, सो ऑन एंड सो फोर्थ। जैसे कि नाम, ऑथर नेम जैसे होता है या अपना नेम, लोकेशन, और अगर आप पीएचडी हैं, मास्टर्स हैं तो अपनी क्वालिफिकेशन भी लिखें, लोकेशन ज़रूर लिखें कि मैं पाकिस्तान में उस वक्त फ़लान जगह पे हूँ, फ़लान जगह पे हूँ। रीज़न क्या होती है, ये इसका बड़ा इंपैक्ट पड़ता है। और एज ए पाकिस्तानी या एज एन इंडियन या एज ए बांग्लादेशी या साउथ ईस्ट एशियन या चाइनीज़, हम लोगों का यूजुअली जो है वेस्टर्न कंट्रीज़ के अंदर एक इम्पैक्ट बना होता है कि इन लोगों को आईटी ज़्यादा आती है, इन लोगों को Data Science ज़्यादा आती है, इन लोगों को वेब ऐप डेवलपमेंट ज़्यादा आती है, एआई के बारे में इनको थोड़ा सा नॉलेज ज़्यादा है, ठीक है। सो हम इसे कैच करवाते हैं। क्वालिफिकेशन लिखें, अपना प्रोफेशन लिखें कि आप करेंटली क्या कर रहे हैं। अगर फ्रीलांसर हैं फ्रीलांसर लिखें, अगर आप पढ़ रहे हैं तो स्टूडेंट लिखें, अगर आप किसी कंपनी में जॉब कर रहे हैं तो वो लिखें, वरना बेहतर ये होता है किसी एक अच्छी कंपनी में इंटर्नशिप लेके आप प्रोफेशन में वो लिखना स्टार्ट कर दें। फॉर एग्जांपल जैसे आप में से काफ़ी लोग हैं, अ, अगर वो codanics के अंदर इंटर्नशिप लेते हैं तो they can actually write down के internee at Codanics, internee in data science at Codanics, internee in AI at Codanics, ठीक है। तो वो आप चीज़ें लिखते हैं एज ए प्रोफेशन। फिर अपना वर्क एक्सपीरियंस बताते हैं कि मैंने कितने सालों का एक्सपीरियंस है मेरे पास, और एक्सपीरियंस वो होता है जो आपने प्रॉपर जॉब में किया हो। फॉर एग्जांपल आप छः माह से कहीं पे इंटर्नी है तो आप बताएंगे ऑलमोस्ट वन ईयर एक्सपीरियंस, ये नहीं कहेंगे कि छः माह का। और आपने नंबर्स यूज़ करने हैं, two years, more than five years, six years, ten years, twenty years, it depends on you. और आप Data Science के एक्सपीरियंस सेपरेट बताएंगे। फिर आप अगर किसी और फील्ड से Data Science में आ रहे हैं तो वहाँ पे बताएं कि मेरा फलां डोमेन का स्पेसिफिक एक्सपीरियंस भी है, फिर मैंने Data Science को अप्लाई करना स्टार्ट किया from that date. And then अपनी कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन ज़रूर दें, अपना ईमेल दें, लिंक्डइन की प्रोफाइल दें, ट्विटर एक्स हैंडल दें और गिटहब वगैरह का लिंक दें। ये portfolio के अंदर मेन इंग्रेडिएंट्स होते हैं। अब इसके अलावा आपका portfolio क्विक लोड टाइम हो उसका मतलब ये कि अगर फॉर एग्जांपल आपका portfolio एक वेबसाइट के ऊपर आपने पेस्ट किया हुआ है या एक वेबसाइट का मेन पेज बनाया है, जैसे एक इंटरेक्टिव सीवी होती है, आप बेसिकली portfolio एक स्ट्रीमलिट की वेब ऐप पे भी बना सकते हैं, आप अपना portfolio किसी भी एक स्टैटिक एचटीएमएल के डिज़ाइन में भी बना सकते हैं, गूगल के पेजेस पे जाके बना सकते हैं। There are many platforms out there जहाँ पे फ्री में आपको वेबसाइट मिल जाती है, डोमेन भी मिल जाती है और स्टैटिक होस्टिंग भी मिल जाती है। आप टोटली फ्री में वहाँ पे अपना portfolio जो है वो मेंटेन कर सकते हैं, ठीक है।
उसका लोडिंग टाइम क्विक होना चाहिए। ये नहीं कि एक बंदे ने क्लिक किया और वो बैठा वेट करता रहे आपका कि यार ये खुलेगा और मैं इसका portfolio पढ़ूंगा। It should be quick, ठीक है। वेबसाइट ऐसे बनाएं जो लेस लोडिंग टाइम ले, प्रोफेशनल डिज़ाइन हो और किसी का कॉपी किया हुआ डिज़ाइन ना हो, आपका अपना डिज़ाइन हो। अपने portfolio को डिज़ाइन इस तरीके से करें कि बहुत कमाल का डिज़ाइन लगे वो, ठीक है। और बेसिकली आपका portfolio गिटहब का मेन पेज भी हो सकता है कि आपके जितने प्रोजेक्ट्स हैं वहाँ पे रखे हुए हैं, आप मेन पेज को अपने गिटहब की जो प्रोफाइल का पेज है उसको भी portfolio बना सकते हैं, ठीक है। एंड then आप एक रेपोजिटरी भी बना सकते हैं बेसिकली गिटहब के अंदर, which I will show you इंशाल्लाह कि किस तरीके से portfolio बनता है। आप अपना बेस्ट काम वहाँ पे बताएं कि मैंने ये वाले बेस्ट काम किए हैं, टॉप फाइव रैंक करके, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, और हर जॉब का सेपरेट होना चाहिए। ऑब्वियसली अगर आपने कोई काम ही नहीं किया, कोई प्रोजेक्ट ही नहीं किया, कोई असाइनमेंट ही नहीं की, nothing you have done until now, तो आपका portfolio ज़ीरो होगा। अंडा गरम अंडे वो वाला अंडा। So believe me, you have to think very carefully whenever you are developing your portfolio, क्योंकि portfolio बिना किसी प्रोजेक्ट के कुछ भी नहीं होता। तो इस वजह से मैं बार बार आपको अर्ज़ करता हूँ कि यार portfolio बनाना स्टार्ट करो, यानी कि प्रोजेक्ट्स बनाने स्टार्ट करो। और ये जो मैं असाइनमेंट्स आपको दे रहा होता हूँ इन डिफरेंट कोर्सेज, और एक कोर्स जो हमारा आजकल चल भी रहा है जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, ये कोई मजाक नहीं है कि मैं आपसे मजाक कर रहा हूँ कि ये भी बना लो वो भी बना लो, वो आपका portfolio बनाने के लिए है। आपके पास कोई काम नहीं होगा, आप क्या बताएंगे किसी को, ठीक है। Then सोशल प्रूफ क्या होता है, आप डिफरेंट सोशल मीडिया हैंडलिंग जो है उसको मेंटेन करें, यानी कि लिंक्डइन पे जाएं, ब्लॉग्स लिखें, मीडियम जो है वो एक वेबसाइट है वहाँ पे आर्टिकल्स लिखें, टुवर्ड्स data science पे जाएं, और there are many websites out there. आप हमें अपने ब्लॉग्स भेज सकते हैं, we will upload your blogs on our website, लेकिन प्लेजरिज्म से पाक हो और बाकी काफ़ी चीज़ें उसके अंदर होती हैं कि आपने किसी का ब्लॉग नहीं उठाना, आपने खुद से लिखना। So you can actually work on these kind of stuff. आप दूसरों की हेल्प करें। फॉर एग्जांपल आप codanics के अभी यूट्यूब के चैनल पे अगर देख रहे हैं, किसी का कोई क्वेश्चन आ जाता है, आप उसको रिप्लाई करें, और रिप्लाई करते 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 आपको समझ आएगी कि आपकी प्रोफाइल जो है उस एक वेबसाइट पे हाईलाइट होना स्टार्ट हो जाएगी। जैसे हमारी codanics की वेबसाइट है, इसी तरीके से डिफरेंट और वेबसाइट्स भी हैं, ठीक है। So this is one of the way. Then freelancing start करें। फ्रीलांसिंग अगर आपने नहीं स्टार्ट की तो अब से स्टार्ट कर लें। uh, जो अपवर्क है, फाइवर है, इस तरह की कई वेबसाइट्स हैं, वहाँ पे जाके अपने आप को फ्री लांसर्स रजिस्टर करवाएं और स्टार्स और रैंकिंग के बारे में वहाँ पे अपनी तवज्जो देखें और बताएं बाकायदा अपने portfolio में कि मैं फ़लाँ जगह पे फ्रीलांसिंग कर रहा हूँ और ये मेरा लेवल वन सेलर हूँ, लेवल टू सेलर हूँ, या इतने स्टार्स मेरे हो गए हैं, या ये मेरी रैंकिंग है, ठीक है। देन आप ऑनलाइन टीचिंग अगर कर रहे हैं यूट्यूब के ऊपर, and I will highly recommend कि अगर आपको कुछ भी आता है और उसको आप data science के साथ लिंक कर सकते हैं, आज अपना यूट्यूब चैनल स्टार्ट कर लें। स्टार्ट में आपको प्रॉब्लम होगी, लेकिन आहिस्ता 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 आप सीखते जाएंगे। अपने मोबाइल को पकड़ें, स्टैंड पे लगाएं, स्टैंड पे लगाने के बाद उसको उसी का माइक यूज़ करें, या पंद्रह सोलह सौ रुपये का एक वायर्ड माइक आता है जो आपके मोबाइल में लगता है, आप अपनी वीडियो रिकॉर्ड करें, जो भी आपको पता है आप उसको पढ़ाना स्टार्ट कर दें। इससे क्या होगा बेसिकली, इससे आपकी सोशल मीडिया अपीयरेंस बढ़ेगी, आप एज ए टीचर सामने आएंगे, और जो बंदा टीचर होता है उसका portfolio स्ट्रॉन्ग ज़्यादा होता है। क्यों? क्योंकि उसको सिर्फ आता नहीं है, वो लोगों को सिखा भी रहा है। तो इसका मतलब जिसे आता हो और बहुत अच्छा आता हो वो ही सिखा सकता है, ठीक है। जिसको खुद नहीं आता वो किसी को क्या सिखाएगा। So this is a kind of plus point for you. Then अपना वर्क एक्सपीरियंस और प्रोजेक्ट कंप्लीट जो किए हैं, इंटर्नशिप जो की हैं, प्रोजेक्ट्स एज जॉब जो की हैं, वो सारे के सारे लिखें। अब ये एलिमेंट्स हैं कुछ जो मैंने बताए, पहले एलिमेंट्स भी मैंने आपको बताए, अब आगे चलते हैं। अपनी सर्टिफिकेशन ज़रूर हाईलाइट करें। अगर आपके पास कोई सर्टिफिकेशन है, प्रोफेशनल सर्टिफिकेशन है, जैसे मैंने आपको पहले भी बताया कि गूगल की है, आपके पास आई बी एम की है, माइक्रोसॉफ्ट की है, या कोई और भी आपके पास सर्टिफिकेशन है, आप उसको हाईलाइट करें। अब जैसा कि हमारा एक कोर्स आजकल चल रहा है, छः six months of AI and data science mentorship program, और मैंने आपको पहले बताया कि पेड जो लोग हैं हमारे, जो पेड क्लाइंट्स हैं, प्रीमियम मेंबर्स हैं इस कोर्स के, उन्हें हम छः माह के बाद सर्टिफिकेट देने वाले हैं। और सर्टिफिकेट का मेन मकसद ये होता है कि आप किसी एक बूट कैंप या एक कोर्स में रह के उसकी सारी असाइनमेंट्स और टास्क कंप्लीट किए हैं आपने। इससे बेसिकली आपकी पैशन जो है वो उजागर होता है, और उसी में रहते हुए आपके प्रोजेक्ट्स भी बन जाते हैं and you can actually develop your knowledge. और अगर आप में से किसी को ये छः माह के प्रोग्राम का सर्टिफिकेट चाहिए होगा, then you have to register from the very first month as a paid premium member, otherwise इसकी सर्टिफिकेशन नहीं मिलेगी। On the other side Google, IBM और माइक्रोसॉफ्ट के आप सर्टिफिकेट ले सकते हैं। ये कोर्स टोटली फ्री है, लेकिन सर्टिफिकेशन ज़ाहिर बात है मैं तभी देता हूँ जब मैं लोगों को जानता हूँ कि उन्होंने कोई काम किया है, अदरवाइज सर्टिफिकेशन नहीं मैं देता। मैं से मुराद codanics में टूल्स एंड सॉफ्टवेयर आपको आने चाहिए, पाइथन आपको टिका के आना चाहिए, आर आना चाहिए। अगर आप साइंटिफिक रिसर्चर हैं, अगर आर नहीं भी सीखते कोई मसला नहीं है। टैबल्यू आपको ज़रूरी है आज के दौर में आना, और अगर नहीं भी आता बिगिनर लेवल पे सिर्फ पाइथन भी आता है, ठीक है। एसक्यूएल सीखना बहुत ही ज़रूरी है, एक्सेल सीखना बहुत ज़रूरी है, और Python, Tableau, SQL and Excel, Python या आर में से एक लैंग्वेज, और इन तीनों को ज़रूर सीखना। यानी कि इन टोटल में से चार चीज़ें अगर आपको टका के आ जाती हैं ना, टका से मुराद ये छः माह के अंदर हम इंशाल्लाह पाइथन, टैबल्यू, एसक्यूएल और एक्सेल आपको सिखाने वाले हैं। इसके अलावा पावर बी आई भी है जो मैंने नहीं लिखा यहाँ पे, क्योंकि I have decided to go with Tableau, और Python, Tableau, SQL and Excel, ये चार चीज़ें आपको आती हैं ना, तो बिलीव मी आपका portfolio शानदार किस्म का होने वाला है। और इसी की वजह यह है कि हम एक्सेल पे भी प्रोजेक्ट करेंगे, एसक्यूएल पे भी, टैबल्यू पे भी एंड पाइथन पे भी, फिर इन सभी को मिला के भी हम प्रोजेक्ट्स करने वाले हैं। देन आप जो सर्विसेज दे रहे हैं वो आप हाईलाइट करें, लाइक आप फ्रंट एंड बना रहे हैं, बैक एंड बना रहे हैं, Machine Learning के प्रोजेक्ट्स दे रहे हैं, Deep Learning के दे रहे हैं, artificialintelligence के दे रहे हैं, ऐप्स बना के दे रहे हैं, या कौन सी भी सर्विसेज आप लोगों को एज ए क्लाइंट दे रहे हैं तो वो हाईलाइट करें। क्यों? क्योंकि आपका portfolio जब लाइव है ना, तो आप सोए हैं ना, कोई ना कोई बंदा उस पर क्लिक ज़रूर कर रहा है। अगर वो क्लिक कर रहा है तो उसको पता भी होना चाहिए कि इतना अच्छा आपने काम किया है, अब आपसे वो क्या करवा सकता है, ठीक है, और वो आपको कितना पे करे, क्या आपके चार्जेस हैं। So you should मेंशन योर सर्विसेज और उसको फिर बाद में नीचे कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन देना आपके लिए ज़रूरी है, ताकि उसको पता चले कि यार ये बंदा फ़लाँ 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 काम कर सकता है मेरे लिए या कर सकती है, and then that person will understand कि क्या चीज़ें यहाँ पे मिल रही हैं उसे। अब एक और चीज़ जो यहाँ पे बहुत ज़रूरी है, ग्रेट portfolio के जो हमारे पास बेसिक एलिमेंट्स हैं या इंग्रेडिएंट हैं, कि आपको स्ट्रेट फॉरवर्ड ईमेल एड्रेस या अपना जो कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन है वो आपने देनी है। और यहाँ पे मैंने बाकायदा लिखा है email at codanics dot com. इसकी रीज़न क्या है? इसकी रीज़न ये है कि अगर आपका डोमेन बहुत लेवल का है ना, कोई भी एक डोमेन है आपका, फॉर एग्जांपल मैं कहता हूँ Ammar at codanics dot com, तो इसकी रीज़न ये है कि पहले ही जब उसे ईमेल ही मिलनी है ना, उसको समझ आ जानी है कि ये बंदा अपनी वेबसाइट भी मैनेज कर रहा है या ये बंदे को पता है कि किस तरीके से काम किया जाता है, वो बैक एंड को भी जानता है, फ्रंट एंड को भी जानता है, या एटलीस्ट उसको वो ये लेजिट इन्फॉर्मेशन मेरे पास मौजूद है। अगर आप कहेंगे ना princes, prince Ali nineteen twenty, nineteen ninety four something at the rate of Gmail dot com, उसकी इतनी वर्थ नहीं होगी, ठीक है, होगी ज़रूर लेकिन इतनी नहीं। एट आउटलुक डॉट कॉम उसकी इतनी वर्थ नहीं होगी। अगर आपकी डोमेन अपनी है तो उस पर आप ईमेल बना रहे हैं, दैट वुड बी ग्रेट, ठीक है। और ज़ाहिर बात है उसके लिए इन्वेस्ट करना पड़ता है, आपको डोमेन लेनी पड़ती है और होस्टिंग लेनी पड़ती है और आपको एक वेबसाइट बनानी पड़ती है। I am not saying कि आप बनाएं, लेकिन अगर ऐसा हो तो बहुत अच्छा ईमेल होगा, अगर नहीं है तो कोई इशू नहीं है फ़िलहाल। Your own website and blogs, अगर आप खुद अपने वेबसाइट एंड ब्लॉग्स लिख रहे हैं तो आप सारा काम उस पर डालेंगे और उनके लिंक्स प्रोवाइड कर देंगे अपनी सीवी के अंदर, तो उससे क्या होगा, आपका portfolio और भी चमकदार होगा। सेकेंडली, गिटहब डेवलपर पैक के अंदर फ्री स्टैटिक वेबसाइट के लिए आप अपनी ऑन वेबसाइट और ब्लॉग्स वगैरह के लिए डोमेन परचेज कर सकते हैं, जो मैंने पहले आपको बताया। तो there are many free resources as well जो आपको फ्री में डोमेन्स एंड होस्टिंग जो है वेबसाइट के लिए देते हैं। अगर आपने वो लेनी है दैट्स ग्रेट, वरना होस्टिंगर के ऊपर जाके आप परचेज़ कर सकते हैं। और होस्टिंगर का जो डिस्काउंट अगर आपने लेना है डोमेन का और आपने अपनी डोमेन और वेबसाइट एआई की बेस पे बनानी है आज ही विद इन फ्यू क्लिक्स, तो आप मेरे से राब्ता कर सकते हैं। I can provide you a code जिससे आपको टेन टू फिफ्टीन परसेंट डिस्काउंट जो है वो आपके डोमेन एंड होस्टिंग पे मिल जाएगा। ओके, देन अब अगली चीज़ हम देखेंगे कि कैसे अपना portfolio बिल्ड किया जाता है।